हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको ये बुनाई डालना बताऊंगे मैंने इसे कैप में डाला हुआ है आप इसे स्वेटर में भी डाल सकती है ये उल्टी सलाई पर डाली जाती है यह हमारा उल्टा है सबसे पहले एक फंदा बनाया अब ये जो हमारा नेक्स्ट फंदा है इसका एक फंदे में हम तीन फंदा बनाएंगे इसके लिए उन पीछे एक सीधा फंदा उन आगे एक फंदा उल्टा उन पीछे एक सीधा फंदा इस तरह से हमने ये एक फंदे में तीन फंदे बना लिए है अब उन आगे लेकर तीन फंदों का एक फंदा इस तरह से तीन फंदे लेकर सलाई पर और ये उल्टा फंदा बनेगा ये एक उल्टा फंदा बन गया फिर उन पीछे फिर इस फंदे से तीन फंदे बनाएंगे एक पंदा सीधा उन आगे एक फंदा उल्टा उन पीछे फिर सीधा इस तरह से ये एक फंदे में तीन फंदे बन गए, अब उन आगे करके हम तीन फंदों का एक उल्टा फंदा बना देंगे, फिर इसे एक फंदे से तीन फंदे, एक सीधा फंदा, उन आगे एक उल्टा और एक सीधा, जैसे ये फिर से एक फंदे के तीन फंदे हो गए, अब हम उन आगे करक करांगे तीन नहीं है कि इसी तरह क kompli सलाई निकाल लेंगे मेरी सीधा यह सिर्फा पूरी अलटी बनाई जाएंगे इस तरह से पूरी सलाई युल्टी बनाई जाएंगे थे देखये इस तरह से पूरी सलाई उल्टी निकाल लेंगे, अब यह हमारा फिर उल्टा आया, यह बुनाई उल्टी तरफ से डाली जाती है, इधर से हम क्या करेंगे, एक फंदा बुनाया पहले, अब यह जो एक फंदे के तीन बनाई थे हमने, इन तीन फंदों का एक बनाएंगे, तीन फंदी सलाई पर लेकर, एक उल्टा फंदा बनाएंगे इसका, इस तरह से, फिर उन पीछे ले जाकर, इस एक फंदे के तीन फंदे बनाएंगे, पहले एक सीधा फंदा, उन आगे, ए के consider запाट से एक पंदी के तीन फंदी बन गए अब इन तीन फंदो का एक को फंदा मोंपीछे इसके तीन फंदे एक सीधा मोान आगे 1 उल्टा मूंपीछ एक सीधा इस तरह से पूरि से लाई बना नहीं है ये बुनाई बहुत ही आसान है इसे आप बहुत आसानी से बनाने हुए देखिए इस बुनाई से मैंने ये कैप बनाई है इसमें लगे हुए फूल का वीडियो में पहले ही अपलोड कर चुकी है थेंक यू